और चलिए अब खबरों को विस्तार से देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सीएम योगी की। सीएम योगी का उत्तराखंड दौरा है, आज kedarnath जाने वाले हैं, मत्था टेकेंगे, पूजा अर्चना करेंगे। लेकिन उससे पहले आ, कल शाम को जब वो पहुंचे तो उनका भव्य स्वागत किया गया है। सीएम धामी ने उनका भव्य स्वागत किया, कई मंत्री भी इस दौरान मौजूद थे। लेकिन आज kedarnath जाने वाले हैं सीएम योगी, जिसके लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। विशेष पूजा अर्चना आज करेंगे सीएम योगी। तो आज बाबा के दरबार पहुंचे हैं सीएम योगी और बाबा केदार के दरबार में मत्था टेकेंगे। विशेष पूजा अर्चना का आयोजन है। मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक भी आज है, जिसकी अध्यक्षता अमित शाह करने वाले हैं। उस बैठक में भी शामिल होंगे सीएम योगी। कल देहरादून में सीएम धामी ने भव्य स्वागत किया, आज दर्शन करने पहुंचने वाले हैं सीएम योगी। आपको बताएं, इसके लिए सीएम योगी उत्तराखंड भी पहुंच चुके हैं। सीएम योगी का देहरादून में ग्रैंड welcome हुआ है। सीएम धामी ने ये welcome किया, उन्हें बुके देकर उनका स्वागत किया और और भी जो मंत्री थे उत्तराखंड के वो भी वहां पर उस दौरान मौजूद रहे। सीएम आवास पर सीएम योगी की आरती भी उतारी गई। खुद सीएम धामी ने उन्हें रिसीव किया और बुके देकर स्वागत किया। उत्तराखंड के कई मंत्री इस दौरान मौजूद रहे। आज मध्य क्षेत्रीय बैठक भी है, जिसमें आज सीएम धामी हिस्सा लेंगे, क्योंकि इसकी अध्यक्षता गृह मंत्री अमित शाह करने वाले हैं। सीएम धामी भी मौजूद रहने वाले हैं। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के सीएम भी मौजूद रहेंगे इस बैठक में, क्योंकि काफी अहम मानी जा रही है। आपसी समन्वय पर चर्चा होगी इस बैठक में, जिसमें सीएम योगी भी शामिल होंगे। लेकिन उससे पहले kedarnath जाएंगे, बाबा के दर्शन करेंगे, पूजा अर्चना करेंगे। तो सीएम योगी उत्तराखंड कल पहुंचे और उनका स्वागत किया। सीएम धामी ने उन्हें रिसीव किया, बुके देकर उनका स्वागत किया गया, आरती उतारी गई और आज cm yogi kedarnath में दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। पूजा अर्चना वहां पर करेंगे, विशेष पूजा अर्चना होगी। और उसके बाद आपको बताएं, आज मध्य क्षेत्रीय बैठक है, जिसकी अध्यक्षता गृहमंत्री अमित शाह करने वाले हैं। उस बैठक में शामिल होंगे, क्योंकि और भी राज्यों के मुख्यमंत्री बुलाए गए हैं। आपसी समन्वय पर चर्चा होगी, राज्यों के आपसी समन्वय पर चर्चा होगी, जो काफी महत्वपूर्ण रहने वाली है। इस बैठक में शामिल होने के लिए सीएम योगी पहुंचे उत्तराखंड, लेकिन उससे पहले बाबा के दर्शन करने के लिए पहुंचेंगे, मंदिर में जाएंगे और पूजा अर्चना करेंगे, विशेष पूजा अर्चना करेंगे। और कल शाम को ही सीएम योगी पहुंच चुके थे, जिनका स्वागत सीएम धामी ने खुद किया।
तो उत्तराखंड के दौरे पर होंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। आज बाबा केदारनाथ के दरबार में टेकेंगे मत्था।